Hello everyone, in this video we will discuss a play जिसका नाम है Tara and this is written by Mahesh Dattani. और ये बहुत ज़्यादा एक फेमस प्ले है। ये जो प्ले है ये टू एक्ट प्ले है या फिर टू सीन प्ले भी कह सकते हैं इसको। जैसे कि आप जानते होंगे जो प्लेज होते हैं वो डिवाइड होते हैं। ये प्ले जितना इंपॉर्टेंट है उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो इसके themes हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और जो Mahesh Dattani हैं उनके जितने भी वर्क हैं वो इसी तरह से मॉडर्निटी को शो करते हैं, रियल सिचुएशन को, जिसमें फेमिनिस्ट की सिचुएशन को दिखाया जाता है, वुमेन की सिचुएशन को, डोमिनेंसी को, और जो एक पेट्रियार्कल सोसाइटी है उसको क्रिटिक करता है इनका हर एक प्ले, इनका हर एक वर्क। इनके अगर हम कुछ फेमस वर्क की बात करें तो वो है ब्रेवली फॉर द क्वीन, यहाँ पे झांसी की रानी के ऊपर लिखी गई है ये बुक। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वर्क है इनका dance like a man. Dance like a man भी एक बहुत इंपॉर्टेंट वर्क है जिसमें दिखाया गया है कि किस तरह से एक मैन डांस की तरफ बढ़ता है, डांस को अपना करियर बनाना चाहता है, और जो उसका फादर है वो बोलता है कि जो डांस है वो फीमेल का वर्क है, वुमेन का वर्क है। वहाँ पे भी उन्होंने पेट्रियार्की और जो वुमेन है उनको डिवाइड किया हुआ है कुछ कामों के लिए और मैन को डिवाइड किया है। नेक्स्ट इनका इंपॉर्टेंट वर्क है डू द नीडफुल, और जो सब बहुत ज़्यादा एक कह सकते हैं जो क्रिटिक में भी रहा वो है Muggy night in Mumbai. Muggy night in Mumbai में इन्होंने होमोसेक्सुअलिटी की बात की है और कहीं ना कहीं इन्होंने होमोसेक्सुअलिटी को दिखाया है, अवेयर किया है लोगों को कि इस तरह से भी इन लोगों की भी रिस्पेक्ट होनी चाहिए और इनको भी प्यार करने का राइट होता है। ये सारी चीज़ें हैं उसमें। नेक्स्ट इनका इंपॉर्टेंट वर्क है नाइट क्वीन। अब अगर हम बात करें तारा की, जिसको इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं, पहले एक बार इसके करेक्टर्स को देख लेते हैं। तो मेनली जो इसमें चार ही करेक्टर हैं, भारती जो कि मदर हैं तारा की, पटेल जो कि फादर हैं तारा के, और चंदन जो कि ब्रदर है तारा का। ये दोनों ट्विंस होते हैं, तारा और चंदन। दो इसमें माइनर करेक्टर्स हैं, जैसे कि रूपा जो कि फ्रेंड होती है तारा की, और डॉक्टर ठक्कर जो ऑपरेशन से इन दोनों जो ट्विंस हैं इनको अलग करते हैं, क्योंकि जो इनकी हिप्स हैं वो ज्वाइंट होते हैं, तो ऑपरेशन से इनको अलग किया जाता है। ये जो स्टोरी है, ये जो तारा प्ले है, the family plays an important role in the plays of Dattani. Dattani ने अपने जितने भी वर्क है उन्होंने फैमिली को इम्पोर्टेंस दी है। यहाँ पे भी वो बताते हैं, Tara is a play that raise questions to the society that treats the children of the same womb in two different ways. कि किस तरह से सोसाइटी में एक ही वोम से, एक ही गर्भ से पैदा होने वाले दो बच्चों को सोसाइटी अलग-अलग तरीक़ों से देखती है। इनफैक्ट फैमिली और पेरेंट्स भी अलग-अलग तरीके से देखते हैं। यहाँ पे दो बच्चों की बात हो रही है, किसी भी लड़की या लड़के की। ये जो तारा प्ले है, it is a play about the two children join together at the hip. One is a boy and other is a girl, and the name of the girl is Tara.
They can be divided only surgically, और इनको सर्जिकली अलग करते हैं डॉक्टर ठक्कर। और इससे पहले वो पूछते हैं कि इन दोनों बच्चों में से एक को हम कंप्लीटनेस दे सकते हैं और दूसरे को नहीं। तो जो तारा के नाना कह सकते हैं और जो उनकी मदर थी तारा की, भारती, वो चाहती थी कि जो चंदन है उसको कंप्लीट रखा जाए। This is the partially and injustice starts here. It shows the women itself is the enemy of women. ऐसा कहा जाता है कि एक औरत ही औरत की दुश्मन होती है। And the situation is proofing here, क्योंकि जो उसकी माँ थी भारती, वही चाहती थी कि जो तारा है उसको इनकम्प्लीट ही रहने दिया जाए। The mother prefer the male child and thus straightens the chain of injustice. The first thought behind selecting the male child is he will carry forward the family name. और ये आप आज की डेट में भी देखते हैं, ऐसा मानते हैं लोग कि जो लड़का होता है वो फैमिली के नाम को आगे लेके जाता है, तो उसको इसी प्ले में शो किया गया है। अब हम अपने प्ले को स्टार्ट करते हैं और उसके बाद हम इसकी themes को भी डिस्कस करेंगे। और इसके title को डिस्कस करने की ज़रूरत नहीं, because the complete story revolves around the Tara. और तारा के ही जो सेक्रीफाइस था, जो जेंडर का डिस्क्रिमिनेशन उसने फेस किया, उसी के बारे में है ये पूरा प्ले। तो जो एक्ट वन है इसका ये स्टार्ट होता है। The act one opening of the play showing the Dan is busy in typing. Dan जो कि इसका भाई था तारा का चंदन, उसका निकनेम यहाँ पर दिया गया है डैन, और वो अपना कुछ राइटिंग वर्क कर रहा है। वो एक राइटर है, अपना राइटिंग वर्क कर रहा है। वो अपनी लाइफ के एक्सपीरियंसेस को अपने पेपर पे पुट करना चाहता है जो डैन है। Reason he lives in London is a distance himself from the past. वो लंदन में इसलिए रह रहा था क्योंकि वो अपने पास्ट से अलग रहना चाहता था। अब उसका कौन सा पास्ट था इसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे आगे। And is why the past based on the old and bitter memories. और वो एक राइटिंग वर्क कर रहा था जिसका नाम उसने रखा था ट्विंकल तारा। अब यहाँ पे जो इसका नाम तारा है ये अपनी सिस्टर के लिए ही लिख रहा था, जिसको उसने ट्विंकल तारा, जो कि हमेशा चमकता रहे। अब ये वो सारी चीज़ें सोच रहा होता है। Dan considered himself a freak, constantly talk about it. और वो मानता है कहीं ना कहीं वो वजह है कि तारा को इस तरह सिचुएशन को फील करना पड़ा। He also get know the Dan and Tara were Siamese twins, they have shared one body. वो दोनों एक ही बॉडी से शेयर कर रहे थे। जैसे कि आप जानते होंगे जो ट्विंस होते हैं वो अलग-अलग तरीके से होते हैं। कभी-कभी जो ट्विंस होते हैं, आपने सुना होगा हॉस्पिटल्स में डॉक्टर्स उनको अलग करते हैं, तो इसी तरह से सिचुएशन थी तारा और चंदन की। The action of the play is going, अब जो स्टोरी है वो फ्लैशबैक में चली गई है। जो डैन है, जो चंदन है, वो सोच रहा है कि अपने पास्ट के बारे में, तो वो देखता है कि जो पटेल है, पटेल उसके father is getting ready to go his office work, और जो उसकी मदर हैं वो अपने घर का ही काम कर रही हैं, जो हाउस होल्ड वर्क होता है। अब यहाँ पे जो इन दोनों का रोल है, the role of these two characters are stereotyped.
Stereotype, the meaning of stereotype is कि जो मेल है वो ऑफिस के लिए है एंड जो वीमेन है उनका काम है घर को संभालना और बच्चों को देखना। And Bharti is doing the same thing. अब, अब यहाँ पे प्ले में यही है, the conflict between the husband and wife can be seen regarding the father of Bharti. We can also get to know the Bharti is more concerned than Patel regarding the health and diet of Tara. ये भी सच है कि जो भारती है स्टार्टिंग में उसी ने कहा था कि कंप्लीट बॉडी जो है वो चंदन को मिले तारा के कंपैरिजन। अब यहाँ पे जो हमारा नेक्स्ट करेक्टर है वो इंट्रोड्यूस होता है जिसका नाम है Rupa. Is introduce in the play in her full glory. वो बहुत ज़्यादा एक यंग लड़की थी और बेहद खूबसूरत थी, उसमें कोई भी कमी नहीं थी, वो फिजिकली भी ठीक थी, बिल्कुल फिट थी। The man in the house were deciding on the, अब यहाँ पे दिखाया गया है कि जो उसका फादर है वो कैसे बोलता है कि the man in the house were deciding on whether they were going to go hunting while the women looked after the cave. यहाँ पे क्या प्रेजेंट किया गया है कि जो मैन है वो हंटिंग के लिए जाए और जो वुमेन है उसका काम है कि केव की देखभाल करे। यहाँ पे जो केव वर्ड है वो रेफर करता है होम की, कि जो वुमेन है उसका काम है कि सिर्फ घर की देखभाल करे और बच्चों की देखभाल करे। लेकिन जो चंदन है वो अपने फादर की तरह ना तो सोचता है और ना ही वो अपने फादर की तरह है। तारा जो है वो बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल है, स्ट्रॉन्ग है और हेल्दी है। अब यहाँ पे जो पटेल है वो चाहते हैं कि जो चंदन है वो बाहर जाके पढ़ाई करे और उनके बिजनेस में उनकी हेल्प करे। वो चाहते हैं कि जो तारा है वो फेमिनिज्म में ही रहे और अपना ध्यान घर के कामों में रखे और या फिर उसे कहीं पे वो इम्पोर्टेंस भी नहीं देते। The action of the play shift from the past to the present. अब दोबारा से स्टोरी प्रेजेंट में आ गई है।
स्प्रेड करके।
Then decides to starts with doctor Thakkar whose god like presence. God like presence क्यों है? क्योंकि डॉक्टर ठक्कर ने ही चंदन और तारा दोनों को सेपरेट किया था, उनकी बॉडीज़ को सेपरेट किया था। He tells us about the being of the different sexes and how he operate them when they were only 3 months old. और जो इनका ऑपरेशन हुआ था ये तब हुआ था जब ये 3 महीने के। ऑपरेशन का रिजल्ट ये हुआ कि जो तारा थी वो क्रिपल्ड हो गई अपनी लाइफ से। क्रिपल्ड मतलब जो अपने घुटनों के बल चलते हैं, क्योंकि जब कहीं ना कहीं जो पावर था जो बॉडी का वो दे दिया गया चंदन को ऑपरेशन से, तो वो क्रिपल्ड हो गई, वो हैंडीकैप हो गई, वो ठीक से चल नहीं पाती थी। She was substituted with an artificial leg. In a conversation between Tara and Chandan, we learn various facts including the fact Bharti fuses over Tara and Tara represent her father's lack of interest in her. ये बात तारा को भी पता था कि जो उसके फादर हैं पटेल, वो बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं है तारा में। In fact he don't like a girl child. जो रूपा को इसलिए लाया जाता है, रूपा को लाती है भारती जो उसकी मदर होती है तारा की, ताकि वो तारा के साथ फ्रेंडशिप में रहे और तारा को अकेलापन ना लगे। अब जो तारा है उसका किडनी प्रॉब्लम हो गई थी, किडनी को ट्रांस, ट्रांसप्लांट करना था।
We are informed that initially Bharti wanted to donate her own kidney to Tara, but जो उसका फादर था पटेल, ही डोंट वांट कि जो भारती है वो अपनी किडनी दे तारा को। जो पटेल है वो हमेशा ही तारा को इग्नोर करते थे और वो नहीं चाहते थे कि जो भारती हैं, जो उसकी मदर है, वो भी अपनी किडनी उसे डोनेट करें, उसे दें। During the conversation with Chandan, Bharti is also knitting a sweater for Tara. अब जो भारती है वो मदर है तारा की और वो स्वेटर बना रही थी अपनी बेटी तारा के लिए, और जो चंदन है वो भी उसकी हेल्प कर रहा था स्वेटर बुनने में। बोलते हैं कि जो मैन है वो इन कामों के लिए नहीं बने हैं, जैसे कि निटिंग के लिए, स्वेटर बुनने के लिए। Here we got to know the Patel's point of view about gender identity. ये जो प्ले है वो जेंडर आइडेंटिटी के इशू को रेस करता है और यहाँ पे जो पटेल का पॉइंट ऑफ व्यू है वो शो करता है जेंडर आइडेंटिटी और उसके रोल को लेकर। The act ends with Tara's fainting and falling. ये जो फर्स्ट एक्ट है हमारा जिसको हम डिस्कस कर रहे हैं, इन सारी सिचुएशंस के बाद तारा गिर जाती है बेहोश होकर। The first act of the play reveals the threaten to reveals very dark secret buried in the past. Dark secret क्यों बोला गया है? क्योंकि जो चंदन है अभी यंग एज पे है और राइटिंग वर्क कर रहा है। ये उसका बैक था, वो बता रहा है कि वो गिल्ट में है। हमने डिस्कस किया था जो चंदन है वो गिल्ट में है, तो गिल्ट में क्यों है उसका रीज़न यही। एक्ट टू की बात करते हैं हम। The second act of the play opens with Bharti and Tara in conversation. दोनों बात कर रहे होते हैं। भारती ने डिसाइड किया था कि वो अपनी किडनी तारा को दे देगी। The operation is suppose to be performed very soon. According to Bharti, she is doing that because she loves Tara and also because she tends make Patel to feel that she loves Tara. और भारती के अंदर भी गिल्ट है, वो चाहती है कि उसकी बेटी अब ठीक हो जाए कॉलेज। अब वो मना कर देती है पढ़ने के लिए भी, क्योंकि कहीं ना कहीं उसको लगता है कि उसकी किसी भी चीज़ से, कुछ भी करने से हैप्पीनेस नहीं हो रही है उसकी फैमिली में, या फिर जो उसका फादर है पटेल वो हैप्पी नहीं है। She is unhappy about her mother. और जो चंदन है वो भी तारा की वजह से मना कर देता है पढ़ने के लिए, क्योंकि जो तारा और चंदन का रिलेशन था आपस का वो बहुत ज़्यादा लविंग था। We also learn that the grandfather has left his house to both of the children. जिनके ग्रैंडफादर थे उन्होंने दोनों बच्चों के लिए घर छोड़ा था in Bangalore, but he left money only to the Chandan. तो यहाँ पे जो उसके ग्रैंडफादर थे वो भी जेंडर आइडेंटिटी, जेंडर अनइक्वालिटी को प्रूव कर रहे हैं कि उन्होंने घर तो दोनों बच्चों के लिए छोड़ा, लेकिन जो बैंक बैलेंस था वो सिर्फ चंदन के लिए छोड़ा। चंदन इज़ परफेक्टली नॉर्मल, वो अपनी लेग्स के साथ बिल्कुल ठीक था। Tara however desire to be in work in operation.
और वो अपनी कन्वर्जेशन में लगी रहती थी। कन्वर्जेशन वो किसके साथ करती थी बेसिकली? जो रूपा, जो उसकी फ्रेंड थी, फ्री टाइम में वो उसके साथ ही रहती थी।
The death of the Tara features a more powerful impact. इस प्ले में लास्ट में क्या होता है, तारा की डेथ हो जाती है। Even as the death of the star gives thanks to the reason. ये फिर ये कह सकते हैं जो स्टार था उसकी डेथ हो जाती है। स्टार कौन? तारा की बात हो रही है। The reason stand for the god within the world of physics and linked to the males gods in Hinduism like Shiva, Krishna, Rama, etcetera, who are black. Religion has also been prominently patriarchal. Christianity confesses man a god star. By naming his female protagonist as Tara, Mahesh Dattani puts it otherwise. तो इस तरह से ये प्ले ख़त्म हो जाता है और इसको Mahesh Dattani जी ने Mahesh Dattani जी ने इसको रियलिटी, गिल्ट, सेक्रीफाइस इन सारी चीज़ों के साथ कोट किया है और ये प्रेजेंट सिचुएशन में भी, प्रेजेंट सिनारियो में भी बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। या फिर हम कह सकते हैं तारा जैसे आज भी ना जाने कितने ही बच्चे होते हैं। अब हम बात करते हैं इसकी कुछ themes के बारे में जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे गिल्ट देखने को मिलता है। गिल्ट, जो गिल्ट है यहाँ पे भारती जो कि मदर है तारा की उनका, और जो चंदन है जो कि ब्रदर है उनका। नेक्स्ट इसमें सेक्रीफाइस देखने को मिलता है। सेक्रीफाइस किसका? तारा का, कि किस तरह से वो सेक्रीफाइस करती है। जेंडर रोल देखने को मिलता है कि किस तरह से जो पटेल हैं वो बोलते हैं कि the office for the man and and the home for the women, और वो बोलते हैं कि जो हंटिंग है, हंटिंग करना मेल का काम होता है और केव्स की देखभाल करना वुमेन का काम होता है। जेंडर डिस्क्रिमिनेशन देखने को मिलता है इस प्ले में कि किस तरह से तारा को इग्नोर किया गया, क्योंकि वो एक गर्ल चाइल्ड थी तो उसके फादर भी उसे पसंद नहीं करते थे और उसके साथ जो भी होता है उसकी वजह सिर्फ इतनी है कि वो एक गर्ल चाइल्ड थी। मेल डोमिनेंसी देखने को मिलती है सोसाइटी में कि किस तरह से कि मेल है उसी को डोमिनेंट रखा जाता है, वुमेन को रिसेसिव बना दिया जाता है। इनजस्टिस देखने को मिलता है इसमें, इसकी एक थीम ले सकते हैं, एक इंपॉर्टेंट है। The play highlights the injustice done to the women in the society, कि किस तरह से उनको दबाया जाता है। हायरार्की कंस्ट्रक्शन को शो करती है ये, ये जो प्ले है ये हमारा हायरार्की कंस्ट्रक्शन को शो करता है। One of the major theme of the play is to complication involve in the family life. Family life में जितनी कॉम्प्लिकेशंस होती हैं उनको शो करता है। जो डार्क पैचेस होते हैं फैमिली में या मेंबर्स के बीच में उसको प्रेजेंट करता है। इनइक्वालिटी को प्रेजेंट करता है ये प्ले।